Congress को आज महाराष्ट्र में बहुत बड़ा झटका लगा है। कांग्रेस के पूर्व सांसद मिलिंद देवरा ने आज कांग्रेस का दामन छोड़ एकनाथ शिंदे की शिवसेना पार्टी ज्वाइन कर ली है। एक और जहां राहुल गांधी मणिपुर से भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू कर रहे हैं, तो वहीं पूर्व सांसद मिलिंद देवरा ने कांग्रेस को अलविदा कह दिया है। पिछले कई दिनों से मिलिंद देवरा नाराज चल रहे थे। उनकी नाराजगी का कारण ये बताया जा रहा है कि जो साउथ मुंबई की सीट है वहां से अरविंद सावंत सांसद हैं, जो शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे गुट से हैं और वो पिछले दो बार से वहां से सांसद चुन के आ रहे हैं। लेकिन मिलिंद देवरा की पार्टी जो कांग्रेस है और वो अभी फिलहाल शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के साथ गठबंधन में है, तो इसीलिए वो सीट शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के कोटे में जाते हुए दिखाई दे रही थी, जिसके बाद जो कांग्रेस का वहां पर पहले दावा था वो ना के बराबर था और इसीलिए मिलिंद देवरा पिछले कई दिनों से नाराज चल रहे थे, जिसके बाद आज उन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला लिया और एकनाथ शिंदे की पार्टी शिवसेना को ज्वाइन कर लिया। अपनी बात रखते हुए मिलिंद देवरा ने कहा कि कांग्रेस पर हमला भी किया और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि एक कांग्रेस तब थी जो उद्योगपतियों को सपोर्ट करती थी, उनका समर्थन करती थी, उनको प्रगति पथ पर जाने के लिए प्रोत्साहित करती थी, लेकिन आज एक कांग्रेस है जो उद्योगपतियों को टारगेट कर रही है, निशाना बना रही है और उन पे कटाक्ष कर रही है, उन पे आरोप लगा रही है। अप्रत्यक्ष रूप से राहुल गांधी पर ये निशाना साध ये साधा। राहुल गांधी ने पिछले अपने कई भाषणों में जो भारत के प्रमुख उद्योगपति हैं उन पर हमला किया था और सरकार को उनकी मदद करने और उनके दोस्त होने जैसे कई गंभीर आरोप भी लगाए थे और इसीलिए ये इनडायरेक्टली राहुल गांधी पर हमला माना जा रहा है। अब देखना यह होगा कि आने वाले दिनों में शिवसेना मिलिंद देवरा को क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी या क्या जिम्मेदारियां देती है, क्योंकि मिलिंद देवरा पिछले 50 से 55 सालों से कांग्रेस से जुड़े थे, उनका परिवार कांग्रेस से जुड़ा था। कांग्रेस से सिर्फ उनका एक पार्टी का नाता नहीं था बल्कि एक पारिवारिक नाता था। मिलिंद देवरा के पिता मुरली देवरा केंद्र सरकार में मंत्री भी रहे। पार्षद के तौर पर उन्होंने अपना राजकीय सफर शुरू किया और कांग्रेस में एक कद्दावर नेता के तौर पर उनकी पहचान हुई और उन्हीं की विरासत को आगे बढ़ाने का काम मिलिंद देवरा ने किया। लेकिन पिछले कुछ समय से मिलिंद देवरा नाराज चल रहे थे। साथ ही मिलिंद देवरा के शिवसेना ज्वाइन करने के बाद कांग्रेस के कुछ और लोगों ने भी उनके साथ शिवसेना में प्रवेश किया, जो फिलहाल कांग्रेस में ही हैं नेता। उन्होंने दबे शब्दों में कहा कि कांग्रेस के आला कमान को फिलहाल जमीनी स्तर पर जो नेता हैं या जो जमीनी स्तर पर नेता काम कर रहे हैं उनसे बातचीत करनी चाहिए, उनकी मनोदशा समझनी चाहिए, क्योंकि अगर वो नीचे बात नहीं करेंगे तो कांग्रेस के नीचे के लोग अपनी बात कहां और कैसे पहुंचाएंगे। अब देखना ये होगा कि कांग्रेस इस पर क्या करती है। हालांकि मुंबई की जो कांग्रेस अध्यक्ष हैं वर्षा गायकवाड़, उन्होंने कल दोपहर 12 बजे साउथ मुंबई के जो उनके कार्यकर्ता और पदाधिकारी हैं उनकी एक बैठक बुलाई है।
वर्षा गायकवाड़ हालांकि ये जानने की कोशिश कर रही हैं कि क्या और भी कोई नाराज है या आने वाले दिनों में साउथ मुंबई से और भी कोई इस तरीके से फैसला ले सकता है। हालांकि मिलिंद देवड़ा के साथ कांग्रेस के 10 पार्षद और कई पदाधिकारियों ने शिवसेना का दामन थामा है। अब देखना यह होगा कि आने वाले दिनों में कांग्रेस को इससे कितना बड़ा नुकसान होता है और शिवसेना को कितना फायदा। कैमरामैन नितिन के साथ दीपेश त्रिपाठी।